हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Navodit Study में। भारत, आधुनिक भारत इतिहास का पार्ट दूसरा है। पहला पार्ट इसके पहले मैंने किया है, जिसमें मैंने बात की थी कि जो यूरोपीय कंपनियों का, यूरोपीय कंपनी का जो भारत में आगमन हुआ, उसके इंट्रोडक्शन यानी इसके पहले जो बोलते हैं कि क्या स्थिति थी, किस प्रकार वो भारत में आना शुरू हुए, नए मार्ग खोजना, नए मार्ग खोजने की ज़रूरत क्यों पड़ गई, क्योंकि देखिए भारत का विदेशों से व्यापार संबंध बहुत पहले से था, यूनानियों से था, यूनान काल से भी था, लेकिन ऐसा क्या है कि हम बोलते हैं कि यूरोपियों का आगमन, नए मार्ग, तो आखिर क्या कारण थे कि नए मार्गों की खोज करके यूरोपियों को भारत में आना पड़ा, और भारत में उस समय की क्या परिस्थितियाँ थीं कि इनको यहाँ पे अपनी व्यापारिक कोठियाँ, बस्तियाँ बनाना आसान हो गया। तो इन सब बातों के ऊपर जो मतलब एक तरह से इंट्रोडक्शन है, मैंने इसके पहले के लेसन में किया है, आप उस लेसन में जाके देख सकते हैं। अब आज जो हम बात करेंगे, जैसे जो आने का क्रम है यूरोपियों का, सबसे पहले पुर्तगाली, फिर डच, फिर ब्रिटिश, डेनिश और फ्रांसीसी, ये आने का क्रम है, ठीक है। तो इस क्रम में जो सबसे पहला है वो है पुर्तगाली। तो आज जो हम बात करेंगे पुर्तगालियों के ऊपर बात करेंगे, कब आए, क्या किया, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि पुर्तगालियों का जो आगमन है, सर्वप्रथम पुर्तगालियों की ओर से चौदह में कौन आया? वास्को डिगामा, ठीक है। एक पुर्तगाली नाविक था जो भारत के कालीकट बंदरगाह में पहुंचा, केरल में कालीकट है, वहां पे पहुंचा। कब? 1498 में। नाम याद रखिए, ये तो सबको कॉमन क्वेश्चन है, वो बहुत बार आया है, सबको मालूम भी होगा। अगला है, जो ये पहुंचा उस समय वहाँ एक हिंदू शासक था, ठीक है, और या कभी-कभी उस शासक की उपाधि या उपनाम भी पूछ लिया जाता है कि वो शासक कौन था, तो जमोरिन। आपको याद रखना है कि जहाँ पे वास्को डिगामा पहुंचा था कालीकट बंदरगाह में, वहाँ पे जमोरिन शासक था, तो ये नाम याद रखिए, बिल्कुल क्वेश्चन आता है यहाँ से। वास्को डिगामा ने कालीकट के राजा से व्यापार का अधिकार प्राप्त किया, ठीक है। अब देखिए मैंने क्या बोला, ऐसा नहीं है कि भारत में पहले से विदेशों व्यापारी नहीं आते थे, आते थे यूनानी, यूरोपीय, लेकिन उनका मार्ग अलग होता था। लेकिन क्या होता है कि जब तुर्कियों ने व्यापारिक मार्ग और रद्द कर दिए तो इनको नए मार्ग खोजना पड़ गया और इन नए मार्ग खोज के ये भारत में आते हैं। तो जब ये भारत में आए तो उस समय भारत में अरबी भी थे, ठीक है, अरबी व्यापारी थे। तो इसने क्या किया, अरबी व्यापारियों ने क्या किया, वास्को डिगामा के जो कालीकट में व्यापार का अधिकार था उसका विरोध किया। और इस विरोध का कारण वही था, आर्थिक कारण, यानी उनके आर्थिक हित बाधित होते थे, वो भी यहाँ से व्यापार करते थे। तो आपको ये बात याद रखनी है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि वास्को डी गामा जिस मसले को लेकर, सॉरी मसालों, अब देखिए जब वो भारत आया तो वापस भी जाएगा, जाएगा तो जो मसाले लेकर जाता है, देखिए आने के पहले उसे इतना नहीं होगा कि इतना फ़ायदा होगा, लेकिन जब वो मसाले लेकर जाएगा और उस मसाले से जो उसकी यात्रा में खर्चा आया था उसका साठ गुना कीमत उसको मिल गई। जो मसाले लेके गया अपने साथ, कुल यात्रा खर्चा का जब साठ गुना उसे मिल गया, तो इससे एक बात तो उसे समझ में आ गई कि यदि व्यापार करना है तो बहुत ज़्यादा फायदे का सौदा रहेगा भारत से करने के लिए, ठीक है। तो ये एक लाभकारी घटना है जो पुर्तगालियों को भारत की ओर आकर्षित करती है व्यापार करने के लिए। तो आपको याद रखना है कौन सा भारत से ले जाने वाली वस्तुओं से जो लाभ होता था, इस घटना ने इनको आकर्षित किया। पूर्व की अब क्या होता है कि देखिए यूरोप कहाँ है, हम अपने से देखें तो यूरोप पश्चिम में है और हम यूरोप से कहाँ हैं, पूर्व में हैं। यानी कि पूर्व में व्यापार करने के लिए यूरोप, देखिए जैसे हम ऐसे हम मैप की बात करें तो यहाँ पे क्या है, मान लीजिए यह है एशिया और यह है यूरोप, ठीक है, यह है यूरोप, यह है एशिया। तो हम लोग पूर्व में कहलाएँगे ना यूरोप वालों के लिए, तो यदि उनको व्यापार पूर्व में करना है तो इसके लिए उन्हें अलग कंपनी बनानी पड़ेगी, तो यही उनने किया। तो आप याद रखिए, ठीक है। यूरोप में यही लिखा है अगला पॉइंट उसमें कि पूर्व के साथ व्यापार हेतु Estado da India, Estado da India नामक कंपनी की स्थापना की गई। तो यदि आता है मल्टीपल चॉइस में इस्तादो द इंडिया किस किसकी थी, तो आपको बताना होगा कि ये पुर्तगालियों की कंपनी थी जो पूर्व में व्यापार करने के लिए बनाई गई थी, ठीक है। देखिए ये जब लेसन कंप्लीट हो जाएगा यूरोपियों का भारत में आगमन, तो इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी जितने पॉसिबल क्वेश्चन है करा दिए जाएँगे। और जो मैं ये थ्योरी करा रहा हूँ इसके अंदर के ही क्वेश्चन आते हैं, इससे बाहर एक क्वेश्चन नहीं आएगा, तो आपको याद रखना है। तो पूर्व के साथ व्यापार करने के लिए इस्तादो द इंडिया 1500 में पेड्रो अल्वरेज कैब्राल के नेतृत्व में दो जहाजी बेड़े भारत आए, ठीक है। 1498 में कौन आया था? वास्को डी गामा। दो साल बाद पेड्रो अल्वरेज कैब्राल के नेतृत्व में दो जहाजी बेड़े भारत में आ गए। उसके बाद क्या होता है कि फिर से वास्को डी गामा आता है। पहले आया था 1498 में, अब फिर से आता है 1502 में भारत दूसरी बार कौन आता है? वास्को डी गामा। तो आपको ये याद रखना है, ओके।
पुर्तगालियों की पहली फैक्ट्री कालीकट में स्थापित हुई, लेकिन क्या होता है कि जमोरिन द्वारा उसे बंद करवा दिया गया। तो आपको ये भी याद रखना है, कभी जैसे स्टेटमेंट टाइप में क्वेश्चन फैक्ट में यूपीएससी के एग्जाम में फैक्ट वाले क्वेश्चन मतलब स्टेटमेंट रहते हैं, डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चन नहीं होता कि आपको सीधे एक आंसर मिल जाए, फैक्ट है। तो ऐसा कभी आता है कि पुर्तगालियों की पहली फैक्ट्री कालीकट में थी, लेकिन क्या होता है इसको बंद करवा दिया जाता है। ठीक है, जमोरिन जो वास्कोडिगामा जिसके यहाँ उतरा था वही जमोरिन है। फिर अगला क्या है कि 1503 में कोचीन में काली मिर्च और मसालों के व्यापार पर एकाधिकार प्राप्त करने के उद्देश्य से पहली व्यापारिक कोठी बनाई गई। अब ये याद रखिए, ठीक है, कि 1503 में पहली व्यापारिक कोठी बनाई गई कोचीन में, और उद्देश्य तो वही है, जब जिस उद्देश्य के लिए आए कि काली मिर्च मसालों के व्यापार को एकाधिकार करके ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले और अन्य जो व्यापारी है, अन्य जो अरबी या और भी जहाँ जो अलग-अलग देश के व्यापारी थे उनको व्यापार से अलग कर देना या बाहर कर देना। दूसरा 1505 में कन्नूर में दूसरी व्यापारिक, तो याद रखिए पहली है कोचीन में, दूसरी है कन्नूर में। यदि कभी आता है तो इसको भी याद रखिए ये वाला फैक्ट कि कालीकट में हुई थी लेकिन वो बंद करा दी गई थी। तो पहली कोचीन फिर कन्नूर में, कोचीन कन्नूर नाम देखिए सेम से है, बस एक 1503 में एक 1505 में। अब देखिए, अब यदि ये व्यापारिक कंपनी आ गई भारत में व्यापार करने के लिए आ गई है, तो अब क्या होगा कि पुर्तगाली क्या करेंगे, अलग-अलग वायसराय आएंगे ताकि भारत में कंपनी की स्थिति को मजबूत बनाए। तो कंपनी की स्थिति अब देखिए 1503 तक क्या होता है, यहाँ तक कोचीन में स्थापित हो गई, अब कन्नूर में भी आ गई, तो इन सबको और विस्तारित करने के लिए और भारत में अपनी पकड़ मजबूत करके अन्य जो यूरोपीय व्यापारी हैं उनको व्यापार से बाहर करने के उद्देश्य से अब यहाँ वायसराय को भेजना शुरू कर दिया जाता है। तो पहले वायसराय जो होते हैं फ्रांसिस्को डी अल्मेडा, जो 1505 से 1509 तक रहे। ओके, अगले जो वायसराय हैं वो अल्फांसो डी अल्बुकर्क 1509 से 1515, नीनो डी कुन्हा पंद्रह से 1538। और कार्टेज पद्धति क्या है, एक पद्धति है इनके द्वारा जो शुरू की गई थी, तो ये भी आ जाती है एग्जाम में, बहुत महत्वपूर्ण है। तो कार्टेज पद्धति के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन अब हम नेक्स्ट लेसन में ये सारे वायसराय देखेंगे और पुर्तगालियों द्वारा भारत में जो काम किए गए वो देखेंगे, और इन सारे वायसराय के बारे में जो भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जिन इनकी कार्य प्रणाली से, उसके बारे में भी बात करेंगे हम अगले लेसन में। तो आप अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ ही लाइक शेयर शेयर और कमेंट भी करिए ताकि बताइए कि आपको ये लेसन कैसे लगे और किन टॉपिक के ऊपर आप नए लेसन चाहते हैं। ठीक है, तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर भी करिए ताकि हम और अधिक से अधिक लेसन बनाने के लिए प्रेरित हों। Okay, thank you.